CM कमलनाथ मध्यप्रदेश के कर्मचारियों को दिवाली का तहफा देंगे जी हाँ कमलनाथ सरकार तीन फीजदी तक दिये बढ़ा सकती है देखे एखास रिपोर्ट पर्देश के जनसंपर्क मंत्री ने सरकार के कर्मचारियों को दिये जाने की पहले का स्वागत किया है मंत्री PC शर्मा के मताबिक सरकार कर्मचारी वर्क को दिवाली से पहले ये तोहफा देगी बता दें कि केंद्रिय करमचारियों के डिये बढ़ाने के फैसले के बाद प्रधेश सरकार ने भी दिवाली से पहले करमचारियों को बढ़े हुए डिये का फायदा देने की त्यारी कर ली है सरकार के इस पैसले से वित्त विभाग पर तकरीबन 900 करोड का अतिरिक्त भार आएगा दरसल केंद्र सरकार ने हाल ही में केंद्रिय करमचारियों का डिये 12 फीजदी से बढ़ा कर 17 फीजदी करने का फैसला लिया है ऐसे में प्रदेश के करमचारियों की मांग पर सरकार ने अब राज के करमचारियों के डिये में तीन फीजदी की बढ़ातरी की तयारी की है वहीं इसे लेकर भाजपा ने भी निशाना साधा पूर्व मंतरी विश्वा सारंग ने कहा कि डिये देने का फैसला गोशना तक सीमित नहीं रह जाए देखिए करमचारियों को तो डिये पहले ही देना चाहिए था हमारी सरकार ने करमचारियों के हितका हरसों में ध्यान रखा कांग्रेस की सरकार जब से आई है ये मध्य प्रिदेश में दो नमबर के अर्थ विवस्था को आगे बढ़ा रही है अधिकारी कर्मचारियों के साथ कुठारा घात हो रहा है उनके सम्मान को ठेस पहुच रही है कभी पटवारियों को गाली दी जाती है तो कभी डॉक्टर्स के साथ दुर्वेहार किया जाता है ये जो डिये देने का निर्ड है मुझे लगता है देर से आया है और इसके साथ साथ सरकार को ये भी सुनिश्यत करना चाहिए ये केवल घोशना तक सीमीत नई रहे बलकि ये सही रूप में कर्मशारियों को मिलना चाहिए पर मंद्च प्रदेश की वित्ति इस्तिती इतनी खराब है कि सरकार की ये घोशना केवल घोशना ही नहा जाएगी फिलहाल सरकार वित्य संसाधनों में कटोती करने में जुटी है और प्रदेश के वित्य संसाधनों को देखते हुए सरकार ने कर्मचारियों को खुश करने के लिए डिये बढ़ाने का फैसला लेने की तयारी की है हाला कि कर्मचारियों को बढ़े हुए डिये का लाब कब से मिलेगा और कब से सरकार कर्मचारियों को area का भुकतान करेगी यह सरकार का आदेश जारी होने के बाद ही पता चलेगा लेकिन फिलहाल सरकार की कोशिश इस बात को लेकर है कि दिवाली से पहले प्रदेश के साढ़े चार लाख करमचारियों को डिये की साउगात दे कर करमचारियों की दिवाली को जगमक किया जाए ब्यूरो रिपोर्ट, MP News भोपाल